दोस्तों, बड़ी खबर निकल कर आ रही है। रांची में सहायक पुलिसकर्मियों पर पुलिस ने बरसाई लाठियां। जी हां दोस्तों, रांची के मोरहाबादी मैदान में आंदोलन कर रहे सहायक पुलिसकर्मियों पर पुलिस ने लाठियां चटकाई हैं। आपको बता दें कि इस घटना में दोनों तरफ से कई पुलिसकर्मी घायल हो गए हैं। वहां मौजूद कई मीडिया कर्मियों को भी चोट लगी है। पिछले कई दिनों से रांची के मोरहाबादी मैदान में जमे सहायक पुलिसकर्मी नौकरी अस्थायी करने की मांग पर अड़े हुए हैं। सभी जिले के सहायक पुलिसकर्मियों को एसएसपी और एसपी ने समझाया और आश्वासन दिया, लेकिन सहायक पुलिसकर्मी नहीं माने। सैकड़ों की संख्या में रांची के मोरहाबादी मैदान में सहायक पुलिसकर्मी डेरा डाले हुए हैं। खबर है, jharkhand में 30 सितंबर तक नहीं खुलेंगी स्कूल, राज्य सरकार समीक्षा के बाद लेगी निर्णय। दोस्तों, jharkhand में कोरोना का कहर जारी है। हर दिन संक्रमितों की संख्या बढ़ रही है। एक सितंबर से राज्य में कोरोना गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए मॉल और अन्य दुकानें खोली गई थी, लेकिन शैक्षणिक संस्थानों को खोलने की अनुमति नहीं मिली थी। वहीं कोरोना की रफ्तार पर समीक्षा करने के बाद सरकार ने 21 सितंबर से स्कूलों को खोलने की बात कही थी। आपको बता दें कि इस पर फिर से रोक लगा दी गई है। अब राज्य भर में 31 सितंबर तक कोई भी स्कूल नहीं खुलेगा। सरकार ने कोरोना काल में मौजूदा हालात की समीक्षा करने के बाद ही कोई निर्णय लेगी। खबर है एसबीआई के ग्राहकों के लिए जरूरी खबर, बैंक ने बदल दिए ये नियम। दोस्तों, देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक ने सितंबर महीने में अब तक कई बड़े बदलाव किए हैं। यह change fixed deposit, loan ATM से कैश निकालने से जुड़े हैं। इसी वजह से इन रूल्स का बदलना ग्राहकों पर सीधा असर पड़ेगा। अगर आप एसबीआई के खाता धारक हैं तो ये खबर जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। सार्वजनिक क्षेत्र के देश के सबसे बड़े bank State Bank of India ने ट्वीट कर कहा है कि अब उसके किसी भी एटीएम से कैश निकालना ज़्यादा सुरक्षित हो गया है। अगर एसबीआई एटीएम से दस हज़ार या उससे अधिक निकासी करते हैं तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जा, भेजा जाएगा। उसके बाद ही निकासी संभव हो पाएगी। यह सुविधा देश भर के सभी एसबीआई एटीएम पर 18 सितंबर से लागू होगी। आपको बता दें कि इससे पहले एसबीआई ने रात के समय में एटीएम फ्रॉड से बचने के लिए ओटीपी आधारित एटीएम विड्रॉल की सुविधा 1 जनवरी 2020 से शुरू की थी। इसके तहत रात को 8 बजे से लेकर सुबह 8 बजे तक एसबीआई एटीएम से दस हज़ार रुपये और इससे ज़्यादा कैश निकालते समय ओटीपी की ज़रूरत होती है। भारतीय स्टेट बैंक अपने ग्राहकों को लोन रिस्ट्रक्चर की सुविधा देने के लिए जल्द ही एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च करने वाला है। इसी प्लेटफॉर्म से तय होगा कि किस ग्राहक को कितने दिन के लिए मोराटोरियम सुविधा मिलेगी। उम्मीद की जा रही है कि इस महीने के आखिरी सप्ताह में यह प्लेटफॉर्म लॉन्च हो जाएगा।
खबर है, विमानों की तर्ज पर प्राइवेट ट्रेन तय करेंगी अपना किराया, सरकार देगी छूट। दोस्तों, भारतीय रेलवे अपने नेटवर्क पर प्राइवेट कंपनियों की यात्री रेलगाड़ियों की योजना पर काम कर रही है। आने वाले दिनों में देश में प्राइवेट ट्रेनें शुरू हो जाएंगी, लेकिन इन ट्रेनों से यात्रा करना महंगा साबित होने वाला है। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष वीके यादव ने कहा, निजी कंपनियों को अपने तरीके से किराया तय करने की आज़ादी दी गई है। हालांकि उन रूट पर अगर एसी बसें और प्लेन की भी सुविधा है तो किराया तय करने से पहले कंपनियों को इस बात का ध्यान रखना होगा। प्राइवेट ट्रेन के संबंध में रेलवे की योजना 2022-23 में ऐसी 12 रेलगाड़ियां चलाने की है। इसके बाद 2023-24 में 45, 2025-26 में 50 और इसके अगले साल में 44 रेलगाड़ियां शुरू करने की योजना है। इस तरह 2026-27 तक कुल एक सौ इक्यावन रेलगाड़ियां शुरू हो जाएंगी। रेलगाड़ियों के 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने पर यात्रा समय में 10 से 15 परसेंट की और 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने पर 30 परसेंट तक की बचत होगी। रेलवे को इन एक सौ इक्यावन रेलगाड़ियों के चलाने से हर साल लगभग तीन हजार करोड़ रुपए भाड़े भाड़े के तौर पर मिलने की उम्मीद है। खबर है, अब शुरू होगी झमाझम बारिश, इन राज्यों में जमकर बरसेंगे बादल। जी हाँ दोस्तों, देश के कई राज्यों में हल्की बारिश और धूप के कारण उमस का सामना करना पड़ रहा है। लोगों को बारिश के इंतजार कर रहे हैं। कई इलाकों में आंधी के साथ तेज बारिश तो हुई है, लेकिन उमस से निजात नहीं मिली है। हालांकि आने वाले दिनों में लोगों को गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। बंगाल की खाड़ी के उत्तर पश्चिमी इलाके में कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है। इसके कारण अगले कुछ दिनों में तेज बारिश होने की संभावना है। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक 19 और 20 सितंबर को तेज बारिश हो सकती है। वहीं बंगाल की खाड़ी में 20 सितंबर को एक प्रभावी निम्न दबाव का क्षेत्र म्यांमार की तरफ से आएगा। इस निम्न दबाव के चलते इस मानसून सीजन की विदाई झमाझम बारिश के साथ होगी। इस सिस्टम के कारण आने वाले दिनों में कई स्थानों पर अच्छी बारिश हो सकती है। आपको बता दें कि यह सिस्टम बंगाल की खाड़ी में ही नहीं बनेगा, बल्कि यह दक्षिण पूर्व एशियाई देशों पर तबाही मचाते हुए आने वाले टाइफून नोल के प्रभाव से विकसित होगा। खबर है, गूगल प्ले स्टोर से हटाया पेटीएम ऐप। जी हाँ दोस्तों, गूगल प्ले स्टोर से famous Paytm payment app Paytm को हटा दिया गया है। ऐसा दावा किया जा रहा है कि गूगल प्ले स्टोर पर अब पेटीएम डाउनलोड के लिए उपलब्ध नहीं है। पेटीएम ऐप की सेवाएं one ninety seven communication limited company के द्वारा आती है। अब पेटीएम का main app Google Play Store पर मौजूद नहीं दिख रहा है। हालांकि इसके दूसरे ऐप जैसे Paytm business, Paytm money, Paytm mall अभी भी गूगल प्ले स्टोर पर मौजूद दिख रहे हैं। गूगल की ओर से जारी किए गए स्टेटमेंट के मुताबिक गाइडलाइन के उल्लंघन के चलते ऐसा किया गया है।
गूगल ने अपने स्टेटमेंट गूगल ने अपने स्टेटमेंट में बताया है कि हम ऐसे किसी ऐप को बढ़ावा नहीं देते या प्रमोट नहीं कर सकते जो ऑनलाइन गेमलिंग गैम्बलिंग या स्पोर्ट्स बेटिंग को बढ़ावा देता हो। इसके अलावा ऐसा कोई भी ऐप जो मनी प्राइज, कैश प्राइज या पेड टूर्नामेंट में पैसे जिताने का वादा करता हो, हम उस ऐप को प्रमोट नहीं करते। रिपोर्ट्स के मुताबिक गूगल ने इसकी जानकारी डेवलपर कंपनी को दे दी है कि उनका ऐप गूगल प्ले स्टोर से हटाया जा रहा है। इसके लिए उन्हें जो सफाई देनी है वो दे सकते हैं। पेटीएम आज के दौर का सबसे प्रमुख ऐप बन चुका है। इस फिनटेक कंपनी को चीन के अलीबाबा ग्रुप से फंडिंग मिली हुई है। खबर है, कोविड के कारण नौकरी गंवाने वालों को 30 जून 2021 तक मिलेगा इस सरकारी स्कीम का लाभ। दोस्तों, कोरोना वायरस संक्रमण के चलते बेरोजगार हुए लोगों के लिए सरकार ने बड़ा फैसला किया है। सरकार ने अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना के तहत राहत बढ़ाने के फैसले को अधिसूचित कर दिया है। सरकार ने अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना का लाभ लेने के लिए समय अवधि को बढ़ाकर 30 जून 2021 कर दिया है। इससे कर्मचारी राज्य बीमा निगम में रजिस्टर्ड कामगारों को 50 परसेंट अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट मिलेगा। सरकार की इस फैसले से 40 लाख से ज़्यादा कामगारों को फायदा मिलेगा। अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना के तहत रोजगार खोने वाले कर्मचारियों को सरकार की ओर से आर्थिक मदद मिलती है। यह एक तरह से बेरोजगारी भत्ता होता है, जिसका लाभ उन्हीं कर्मचारियों को मिलता है जो ईएसआई स्कीम के तहत कवर है, यानी उनके मासिक वेतन से ईएसआई अंशदान कटता हो। सरकार के नियमों के अनुसार कोरोना संकट में नौकरी गंवा चुके औद्योगिक कामगारों को तीन महीने तक 50 परसेंट सैलरी अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट के रूप में दिया जाएगा। यह फायदा उन कामगारों को मिलेगा जिनकी इस साल इक्कीस चौबीस मार्च से इकतीस दिसंबर के बीच नौकरी चली गई हो। दोस्तों, खबर है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में कंपनी के, से, के साथ विवाद होने पर कोर्ट नहीं जा सकेंगे किसान। किसानों के तमाम विरोध के बावजूद मोदी सरकार ने कृषि संबंधी दो बिल बृहस्पतिवार को लोकसभा में पास करवा लिया है। एनडीए की सहयोगी शिरोमणि अकाली दल से आने वाली केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने इसके विरोध में इस्तीफा दे दिया है। किसान नेताओं में भी सरकार के खिलाफ काफ़ी गुस्सा है। उनका कहना है कि ये बिल उन अन्नदाताओं की परेशानी बढ़ाएंगे जिन्होंने अर्थव्यवस्था को संभाले रखा है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में कोई भी विवाद होने पर उसका फैसला सुलह बोर्ड में होगा, जिसका सबसे पावरफुल अधिकारी एसडीएम को बनाया गया है। इसकी अपील सिर्फ डीएम यानी कलेक्टर के यहाँ होगी। राष्ट्रीय किसान महासंघ के संस्थापक के अनुसार इसमें कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से जुड़े मूल्य आश्वासन पर किसान समझौता और कृषि सेवा बिल का एक प्रावधान काफ़ी खतरनाक है, जिसमें कहा गया है कि अनुबंध खेती के मामले में कंपनी और किसान के बीच विवाद होने की स्थिति में कोई सिविल कोर्ट नहीं जा पाएगा। इस मामले में सारे अधिकार एसडीएम के हाथ में दे दिए गए हैं। तो दोस्तों, यह था अब तक की बड़ी खबर, breaking news, mukhya samachar और ताज़ा खबरों की सुर्खियाँ।
दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए और साथ ही बेल की आइकन को दबाइए ताकि हमारे आने वाले सभी लेटेस्ट breaking news की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अब इजाज़त दें, नमस्कार।